चलिए इस सेक्शन में बात करते हैं DynamoDB के बारे में, जो कि एक मैनेज्ड database सर्विस है ऑफर्ड बाय AWS। इसके लास्ट सेक्शन में हम लोग ने RDS कवर किया था, रिलेशनल database सर्विस, जो रिलेशनल डेटा या तो SQL डेटा के साथ डील करता था एंड Dynamo डील करता है NoSQL डेटा के साथ। सो डिफरेंस क्या होगा SQL versus NoSQL। Okay, so DynamoDB में हम लोग NoSQL यूज करते हैं एंड इसी के साथ साथ ये single digit millisecond performance provide करता है, मैनेज्ड है, सर्वरलेस है। इसके बारे में बात करेंगे। ओके, अगर आपको NoSQL नहीं पता, थोड़ा सा मैं जल्दी से बता देता हूँ। NoSQL क्या है? नॉन टेबुलर फॉर्मेट होता है, जेसन लाइक डॉक्यूमेंट है तो फॉर्मेट के फॉर्म में होता है, की वैल्यूज पेयर होते हैं। एक एग्जांपल दिखा देता हूँ इस टाइप का। इस टाइप का डेटा दिखता है आपको NoSQL में। अगर आप देखोगे यहाँ पे सिंपल एक यूजर का डेटा है, तो जैसे कि नेम, ईमेल, एज, और यहाँ पे की वैल्यू के फॉर्मेट है, नेम की हो गई एंड उसके सामने वैल्यू। सो इस तरह से ये पूरा एक डॉक्यूमेंट आप इसको कॉल कर सकते हो। ओके, एक ब्लॉक जिसमें एक यूजर का डेटा ऐड है। ओके, सो एक एग्जाम्पल हो गया। DynamoDB ये डेटा को कैसे स्टोर करता है? ऑफकोर्स मतलब एक दो टर्म आपको समझनी है, जो कि है शुरुआत आप करते हो टेबल बनाने से, जो भी हम देखेंगे, एंड इसमें आप आइटम्स ऐड करते हो जो कि बेसिकली एक जेसन लाइक डॉक्यूमेंट होता है इस टाइप का। ये बिहाइंड द सीन है, ओके, आपको ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। एंड इसमें की वैल्यू पेयर्स एंड वो तो अभी हम देख चुके हैं, राइट। सो चलिए फॉर्मेटिंग अलग करते हैं और एक इस तरह से मतलब विजुअलाइज भी आप कर सकते हो, जैसे कि अलग अलग यूजर्स का डेटा ऐड करना है तो डॉक्यूमेंट्स हो गया, की वैल्यू पेयर्स एंड ऑल। चलिए अब रियल लाइफ यूज केस के बारे में बात करें तो कुछ बिग कंपनीज जैसे कि जूम एंड ड्रॉप बॉक्स, ठीक है, already using the DynamoDB for their different purpose and uses use cases. Okay, चलिए अब जल्दी से प्रैक्टिकल देखेंगे, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता देता हूँ कि AWS आपको फ्री टीयर सर्विस भी ऑफर करती है। 25 GB तक स्टोरेज ऑलवेज फ्री है वो। ओके, एंड ये जो आपको फ्री सर्विस, ये तो फ्री टीयर में भी मिल रहा है ना, वो आपका 200 मिलियन रिक्वेस्ट पर मंथ तक ओके ये हैंडल कर सकता है। तो आप सोचो कितना होगा। सो अगर आपकी एक ठीक ठाक से ट्रैफिक वाली वेबसाइट हो, अगर आपको डिप्लॉय करना हो तो आप ये फ्री टीयर भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए डायरेक्टली आप चलते हैं AWS के कंसोल पे और प्रैक्टिकल करके देखते हैं। सिंपली आपको सर्च करना है DynamoDB। सो आप यहाँ पे देखोगे मैनेज्ड NoSQL database, क्लिक करते हो। ओके, सो जब भी आप फर्स्ट टाइम अगर इस तरह से कोई सर्विस यूज़ करते हो तो एक बढ़िया सा पेज मिलता है जिसमें आपको एक ओवरव्यू मिल जाता है, ठीक है, बेसिक चीज़ें, use cases and all. And चलो सबसे पहले मैं क्रिएट टेबल करता हूँ, जो हम लोग ने ये टर्म्स ऑलरेडी देख चुकी हैं। टेबल हम बनाते हैं, टेबल का नाम मैं दे देता हूँ कॉन्टैक्ट्स। अगर आप मेरे साथ प्रैक्टिकल फॉलो कर रहे हो तो सेम टेबल नेम रखना, क्योंकि अभी हम लोग नोड एप्लीकेशन के लिए सेम टेबल या तो डेटाबेस का यूज़ करेंगे।
टेबल नेम हो गया कॉन्टैक्ट, एंड पार्टीशन आईडी में मैं दे दूंगा आईडी, और यहाँ पे टाइप स्ट्रिंग ही होगा, ठीक है। पार्टीशन की क्या होता है, it is like a primary key जो हम लोग एसक्यूएल में यूज़ करते हैं, जो भी डेटा है उसको यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए। And it is a very simple use case, जैसे कि एम्प्लॉयज़ होती है तो एम्प्लॉयज़ आईडी, ओके, स्कूल में रोल नंबर एंड बैंक में अकाउंट नंबर, तो उस टाइप का है। ओके, सो ये आपको एक कम से कम ये चीज़ तो देनी पड़ेगी कि जिससे आप अपने डेटा को आइडेंटिफाई कर सको, तो एक चीज़ देना पड़ता है, बाकी आप ऑप्शनल है। तो मैं सिर्फ आईडी दे देता हूँ, दैट्स इट। एंड इसके बाद आप देखोगे सिंपल है create table, it is so simple. Okay, मैंने एक टर्म यूज करी थी कि DynamoDB सर्वरलेस है। ओके, मैनेज तो है ही लेकिन सर्वरलेस है। इसका डिफरेंस क्या है, आरडीएस जब हम बना रहे थे वहां पे हम इंस्टेंस टाइप सेलेक्ट कर सकते थे, स्टोरेज टाइप सेलेक्ट कर सकते थे। यहाँ पे सर्वरलेस का ये मतलब होता है कि आपको वो सब करने की भी ज़रूरत नहीं है। It is so straightforward. Okay, and आप यहाँ पे सिंपल क्रिएट टेबल कर सकते हो, ठीक है। चलिए क्रिएट टेबल करते हैं। तो यहाँ पे हमारी टेबल बनके क्रिएट हो गई है। एक्टिव स्टेट आपको दिख जाएगा, मतलब ये it is ready to use. Okay, अब मैं सिंपली इस पर क्लिक करता हूँ एंड चलिए ओके, एंड आप यहाँ पे देखोगे explore table items. Explore table items मतलब टेबल के अंदर जो भी डेटा है अगर आपको उसको रीड करना है तो आप कर सकते हो, ठीक है। तो मैं एक्सप्लोर करता हूँ, so you will see nothing, ठीक है, आइटम रिटर्न नथिंग, क्योंकि भाई हम लोग ने सिर्फ टेबल बनाया, डेटा तो स्टोर किया नहीं है। आप मैनुअली भी यहाँ से कर सकते हो, इट्स वेरी सिंपल। अब जैसे कि देखो कि क्रिएट आइटम यहाँ पे दिखा दिखा रहा है, क्रिएट आइटम पे आ जाओ। ओके, सो पार्टीशन की, ये तो प्राइमरी की है। अब जैसे कि मान लो मैं यहाँ पे जीरो वन कर देता हूँ। ओके, इसके अलावा आपको कुछ और ऐड करना ऑफकोर्स कर सकते हैं। किस टाइप का करना है, स्ट्रिंग, मैं बोलता हूँ जैसे कि यूज़र नेम, ओके, और यहाँ पे मैं यूज़र नेम में लिख देता हूँ लेट से राजू। ये हम लोग सेम यूज केस कर रहे हैं, ठीक है। क्रिएट आइटम करते हैं, that's it. So you will see कि देखो ये जीरो वन और यहाँ पे राजू, ओके। एंड इस तरह से एक और मैं मैं ट्राई करता हूँ, जैसे कि जीरो टू और यहाँ पे एक और स्ट्रिंग लेट से यूज़र नेम और यहाँ पे श्याम। और देखो फ्लेक्सिब, जैसे मैंने बताया था flexible data, so there is no confirm, मतलब ऐसा कोई कांस्टेंट आपका फॉर्मेट नहीं होता है। अब जैसे कि मैंने यूज़र नेम है, मैं मान लो यहाँ पे नंबर करता हूँ और यहाँ पे एज भी डाल देता हूँ, एज लेट से यहाँ पे थर्टी डाल दी, ओके। सो आप ये चेंज भी कर सकते हो, ओके, कि एक में चलिए मैं करके दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे आप देखोगे कि भाई देखो फर्स्ट केस में सिर्फ यूज़र नेम था राजू, ओके, दूसरे केस में यहाँ पे एज भी था, लेकिन फर्स्ट केस में भाई वो ऑलरेडी ब्लैंक हो गया बिकॉज उसके पास वो वैल्यू थी नहीं। तो ये हो गया फ्लेक्सिबल या तो थोड़ा सा अनस्ट्रक्चर या तो डेटा, ओके। चलिए बेसिक ऑपरेशन तो हो गया। DynamoDB से रिलेटेड कुछ की पॉइंट्स देख लेते हैं, जैसे कि ये सर्वरलेस है, okay, so no need for server provisioning की ज़रूरत नहीं है, इंस्टेंस टाइप, स्टोरेज और ये सब चीज़ें आपको, ठीक है, मैं मेंटेन या तो मैनेज करने की ज़रूरत नहीं है, ओके। और वो एग्जांपल अभी देख चुके हैं। ऑटोमेटिक स्केलिंग, ये जो स्केलिंग है इसमें कैसे काम करती है कि जैसे कि मान लो आपके सडन ट्रैफिक आने लग रहा है और ये वर्क कैसे करेगा, रीड राइट रिक्वेस्ट, जब आपके डेटाबेस पे रीड राइट रिक्वेस्ट कितनी आ रही है उसके बेस पे स्केल अप स्केल डाउन दोनों हो जाता है automatically. Okay, zero down time, that is a good thing. Okay, on demand pricing, pay only for read write request use, ideal for fluctuating workloads, that is a good thing. मतलब कि क्या है भाई, देखो अगर कम ट्रैफिक आ रहा है तो वो कम, मतलब कम स्केल डाउन हो जाएगा। ओके, तो ज़्यादा आपका चार्जेस नहीं आएगा। एंड सबसे बेस्ट थिंग है आइडल कॉस्ट सेविंग। मान लो, मतलब ऐसा होना नहीं चाहिए बट फिर भी आपकी वेबसाइट है, मतलब आपने ऐसी नॉर्मल यूज़ के लिए बनाई है, हो सकता है कभी कभार उसमें रिक्वेस्ट आई ही ना, right. So it scales down to zero during inactivity, so there will be no cost. So भाई बिल्कुल जीरो एक्टिविटी है तो आपको कॉस्ट भी नहीं लगेगा। तो this is a very good thing about the DynamoDB। अब इसमें बात करते हैं, एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि, अ, जो रीड राइट रिक्वेस्ट है एक फैक्टर, उसके बारे में बात करते हैं। सो डैशबोर्ड पे फिर से चलते हैं और ये रहा हमारा टेबल जो कि कॉन्टैक्ट्स, ये तो बेसिक कुछ इन्फॉर्मेशन है। एंड इसके बाद आते हैं दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स पे जो कि है read capacity and write capacity. ये वर्क कैसे करते हैं, अब जैसे कि देखोगे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप बहुत ही सिंपली इसको समझ पाओगे इसका मतलब क्या है। मिनिमम कैपेसिटी यूनिट वन, करेंटली ये पाँच है इसके पास यूनिट्स, ओके, और मैक्सिमम टेन यूनिट्स तक जाएगा। और यहाँ पे आप देखोगे ऑटो स्केलिंग ऑन है बाय डिफॉल्ट। तो इसका मतलब क्या हुआ कि मिनिमम वन, मतलब अगर ये थोड़ी देर तक नोटिस करेगा कि यहाँ पे भाई एक्टिविटी है ही नहीं, तो ये कम पे आके ये मिनिमम वन तक चले जाएगा। और अगर मान लो ट्रैफिक बढ़ता है तो ये क्या करेगा, प्रोविजन यूनिट, मतलब प्रोविजन मतलब अभी इन सर्विस, मतलब इतने काम पे लग जाएंगे वो यूनिट्स, ओके, कि रीड राइट क्वेरी को हैंडल कर सकें। तो रीड और राइट दोनों के लिए ही ये यूनिट्स प्रोवाइडेड है, ओके। तो टेन यूनिट्स मतलब टेन रीड्स ऑपरेशन। इस ये चीज़ आप खुद कंट्रोल कर सकते हो क्योंकि कुछ चीज़ें आपके कंट्रोल में होना भी चाहिए, क्योंकि ये तो बाय डिफ़ॉल्ट है, तो आप, आपने ये थोड़ा सा समझ लिया। चलिए अभी मान लो मैं कॉन्टैक्ट्स पे चलता हूँ। अब आप देखो कि जनरल इन्फॉर्मेशन में प्रोविजन है, ओके, एंड एडिट कैपेसिटी आप कर सकते हो। अब इसमें क्योंकि हो सकता है कि आपकी डिमांड ज़्यादा हो, राइट। अब जैसे कि देखो auto scaling on and off करने का आप ये सिस्टम कर सकते हो, ठीक है। अब जैसे कि ऑफ करते हो तो आपको एक मतलब स्टैटिक, मतलब हमेशा कितने ही प्रोविजन चाहिए, तो लेट से मैं यहाँ पे हंड्रेड कर सकता हूँ, वन थाउजेंड कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे पता है इतना ट्रैफिक आना है। चलो ऑटो स्केलिंग करते हैं, तो this is a very good thing, क्योंकि कम एक्टिविटी में वो लोअर डाउन भी हो जाएगा, तो इसके फ़ायदे भी हैं।
ओके, सेवेंटी परसेंट यूटिलाइजेशन पे ये चेंज होगा। इसमें भी दो चीज़ें हैं। अब जैसे कि प्रोविजन है, इसमें भी आप देखोगे मिनिमम एंड मैक्सिमम आपने कर दिया और ऑटो स्केलिंग है। And there is one more thing कि on demand, simplify billing by paying for the actual read and write your application perform. ये प्रोविजन मतलब आपने एडवांस में करके रखा है सब सेटिंग्स, on-demand मतलब ये जितनी भी डेटा मतलब you know request आते जाएंगी वो बढ़ाते जाएगा बढ़ाते जाएगा एंड सो ऑन। ऑल्दो इसमें भी इन्होंने कुछ चीज़ें प्रोवाइड करी हैं, जैसे कि भाई मैक्सिमम टे-, टेबल थ्रूपुट आप दे सकते हो, जैसे कि मैक्सिमम रीड, तो मैक्सिमम रीड यहाँ पे आप दे सकते हो। यहाँ पे देखो वन से लेकर forty thousand read request units per second, एक सेकेंड में फोर्टी थाउजेंड रीड ऑपरेशन, जो कि अपने आप में बहुत होता है। ओके, सो ये चीज़ आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। तो ये रीड एंड राइट का ऑपरेशन एंड प्रोविजन कैसे काम करता है, ऑटो स्केलिंग कैसे काम करती है, बिलिंग से लेकर ये जो मतलब ये जो सिस्टम है वो कैसे काम करता है, वो अब I am sure कि अब आप थोड़ा सा आप रिलेट कर पाओगे ईजिली। एंड इसी में आप नीचे देख सकते हो ऑटो स्केलिंग एक्टिविटीज़ की यहाँ पे कोई भी चेंजेस हो रहे होंगे। ओके, सो यहाँ पे अभी आपके जस्ट आपके सामने ये चीज़ प्रूव हो गई, मतलब लाइव आप देख सकते हो कि अभी प्रोविजन कितना था, फाइव था, है ना, फाइव था, लेकिन अब देखोगे तो उसने वन पे कर दिया, राइट। क्यों? क्योंकि भाई एक्टिविटी उसको दिख रहा है कि भाई एक्टिविटी है ही नहीं, रीड राइट ऑपरेशन नहीं, तो उसने जीरो वन पे ले आया। So this is the very good use case of the auto scaling, मतलब वो लोअर डाउन भी कर दें और अप भी कर दें। एंड, uh, जो भी टेबल पे एक्टिविटी वगैरह चल रही है, ठीक है, तो ये इसका मैट्रिक्स या तो मॉनिटरिंग आप काफ़ी आसानी से यहाँ पे मॉनिटर कर सकते हो। ये देखो डेटाबेस में अगर आपको इंडेक्स कॉन्सेप्ट का पता होगा कि भाई देखो जो रीड ऑपरेशन आपका थोड़ा सा फास्ट कर देता है, राइट। ऑल्दो एक सेपरेट video बना हुआ चैनल है, जाके आप देख सकते हो अगर डेटाबेस पढ़ना हो तो। ऑल्दो सिंपल है कि ये रीड क्वेरीज को थोड़ा सा ज़्यादा इन्हांस कर देता है सॉर्टिंग के बेस पे, ओके। एंड जैसे कि प्राइमरी की के बेस पे कर रहे हो तो that is a one thing already होता है। इसके बाद अलावा आपको, अ, क्रिएट इंडेक्स करना है, जैसे कि मान लो आप यूज़र नेम के बेसिस पे बहुत क्वेरीज करते हो तो आप क्रिएट इंडेक्स कर सकते हो, तो आपकी क्वेरीज फास्ट हो जाएंगी। एंड ऑफ कोर्स जब भी हम डेटाबेस के साथ काम कर रहे हैं तो भाई बैकअप तो बहुत इंपॉर्टेंट है, सो ये बैकअप भी ये हमको प्रोवाइड करता है। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कि ये पॉइंट इन टाइम रिकवरी भी प्रोवाइड करता है। पॉइंट इन टाइम में क्या होता है कि जैसे कि मान लो देखो एक्सीडेंटल, देखो लिखा है उसमें एक्सीडेंटल, मान लो आपने कुछ डिलीट कर दिया और रीड राइट ऑपरेशन कर दिया हो, सो आप एक, आप एक पर्टिकुलर टाइम पे, मतलब जैसे मान लो कि मुझे एक मिनट पहले का जो डेटाबेस का स्टेट था मुझे वो चाहिए, आप वो चीज़ कर पाओगे यहाँ। ओके, लेट्स से मुझे अब भी दो सेकंड पहले मैंने कुछ गलत गलती की थी तो मैं उसके पहले के स्टेट को रिकवर कर सकता हूँ।
ऑल दो ये स्टेटस अभी ऑफ है। एंड बैकअप, देखो क्रिएट बैकअप आप कर सकते हो, क्रिएट on-demand बैकअप तुरंत करना हो या तो शेड्यूल भी आप कर सकते हो। इसके अलावा जल्दी से एडिशनल सेटिंग्स भी देख लेते हैं। देखो अभी जो प्रोविजन है एंड इसके बाद आप यहाँ पे कॉस्ट देख सकते हो, एस्टिमेटेड कॉस्ट तो अभी you can see like point six three dollars per month around है। ओके, एंड, uh, यहाँ पे कुछ ऑटो स्केलिंग एक्टिविटीज़ है, डिलीट, डिलीशन प्रोटेक्शन, ओके आप इसको टर्न ऑन कर सकते हो। सो ये क्या होगा, protect the table from being deleted unintentionally, मतलब गलती से आपकी टेबल डिलीट ना हो जाए, नहीं तो आपका गया डेटा, आपकी वेबसाइट बंद, सो आप वो टर्न ऑन कर सकते हो। Okay, time to live, automatically delete expired items from our table, okay, so ये कर सकते हो आप, इंक्रिप्शन कर सकते हो एंड सो ऑन। सो ये रहा एक ओवरव्यू कि DynamoDB कैसे वर्क करता है, क्या-क्या चीज़ें उसमें होती हैं, क्या नहीं होती हैं। ओके, एंड इसके बाद चलिए नोड एप्लीकेशन वाला प्रैक्टिकल सेशन भी हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं और इसी एग्जिस्टिंग टेबल को हम लोग यूज़ करेंगे। चलिए ओके, प्रैक्टिकल टाइम। सो इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, Docker based node application use करेंगे। ओके, तो कंटेनर की मदद से हम लोग इसको रन करेंगे एंड DynamoDB से कनेक्ट करेंगे। वन मोर थिंग कि जो डॉकर बेस्ड नोड ऐप है इसको आप EC2 इंस्टेंस पे या तो अपने लोकल एनवायरनमेंट पे भी मतलब आप रन कर सकते हो अपने डेस्कटॉप लैपटॉप पे भी। So process will remain same. Okay, but हम लोग EC2 इंस्टेंस ही यूज़ करने वाले हैं। ओके, एंड इसमें हम लोग डॉकर इंस्टॉल करेंगे एंड अपने नोड ऐप को रन करेंगे। रिगार्डिंग द नोड ऐप, ये ऑलरेडी बना चुका हूँ मैं पब्लिकली, ये रजिस्टर मतलब ये डॉकर रजिस्ट्री में अवेलेबल है, तो आप इसको सेम वही एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हो। मैं लिंक ठीक है दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। ओके, एंड ये DynamoDB से कनेक्ट होगी। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ आप लोग के लिए कि अगर आप क्यूरियस हो ये जानने के लिए कि आप एक एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हो, जैसे कि पाइथन में, जावा में, अभी इस केस में नोड में मैंने किया है, सो ये एप्लीकेशन आप बनाते हो और उसको आपको कोई AWS सर्विस से कनेक्ट करना है तो वो कैसे काम करता है? वो काम करता है या तो वो काम होता है using the AWS SDK। Okay, software development kit को यूज़ करके आप चीज़ें कर सकते हो। आप देखोगे कितने अलग-अलग यहाँ पे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से सपोर्टेड है। फॉर एग्जांपल जैसे कि Node.js है। ओके, सो यहाँ पे आप देखोगे AWS SDK software development kit for Node.js। Okay, ये NPM, okay, uh, node packet manager के, uh, मतलब आप काफ़ी ईजिली NPM इंस्टॉल को यूज़ करके AWS SDK इंस्टॉल कर सकते हो और वहाँ से आपको एक्सेसिबिलिटी मिल जाती है AWS के सर्विसेज को यूज़ करने का। एंड ऑल दो एंड इसके बाद आप ठीक है धीरे धीरे पढ़ सकते हो, जैसे कि get started with AWS SDK, and इसमें आपको काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स और गेट स्टार्टेड विद चीज़ें मिल जाती है। स्टेप्स के बारे में बात कर लें, DynamoDB create a table contacts with primary ID, ये तो पहला स्टेप हो गया है, टेबल बन गया हमारा DynamoDB का। अब बनाते हैं हम लोग EC2 इंस्टेंस एंड इस पर डॉकर इंस्टॉल करना है। तो फिर से चलते हैं AWS कंसोल पे, सिंपल EC2 इंस्टेंस पे जाते हैं ओके, एक जल्दी से इंस्टेंस बना लेते हैं। सो, अभी कोई भी इंस्टेंस नहीं बना है, इसका नाम दे देता हूँ माई वेब सर्वर। बाकी सारी चीज़ें डिफ़ॉल्ट रखेंगे, की पेयर की अभी हमें ज़रूरत नहीं है, although allow H T T P traffic ज़रूर कर देना क्योंकि हम लोग वेबसाइट होस्ट करने वाले हैं। एंड इसके अलावा सारी चीज़ें सेम है और लॉन्च इंस्टेंस कर देते हैं, सारी चीज़ें डिफ़ॉल्ट यूज़ करी है हमने। Okay, so instance is running. So ये हमारा इंस्टेंस रनिंग है, सिंपल इसको क्लिक करके कनेक्ट करते हैं and E C two instance connect से नीचे जाके कनेक्ट कर देते हैं, सो that अभी हमें मिल जाएगा टर्मिनल एंड उसके बाद हम लोग जल्दी से इसको यूज़ कर सकते हैं। ये फेल्ड हो गया क्योंकि अभी भी शायद लोड हो रहा होगा, फिर से हम लोग रिफ्रेश करते हैं and let's see. Okay, so ये हमारा टर्मिनल हो गया है लॉन्च एंड सिंपली हम लोग कुछ कमांड्स का यूज़ करेंगे जो कि आप इस पे देख सकते हो स्लाइड पे। ओके, सो सिंपली हम लोग करेंगे sudo yum install docker hyphen y. So हम लोग जल्दी से डॉकर इंस्टॉल कर लेते हैं। ओके, सो डॉकर इंस्टॉल हो गया है। अभी सूडो हम लोग क्या करेंगे, system C T L start docker. So यहाँ पे हम, हम डॉकर सर्विस को स्टार्ट करेंगे सो that हम उसको यूज़ कर पाएँ। स्टार्ट करने के बाद आप चेक कर सकते हो स्टेटस की load running, active and running होना चाहिए। कंट्रोल सी उसको बंद करने के लिए। इसके बाद हमारा काम क्या है, डॉकर पुल करेंगे। डॉकर हब में आप जाते हो तो आपको यहाँ पे नीचे स्टेप्स भी मिल जाएंगे, ओके, इसको रन करने के लिए। सो मैं जो इमेज का नाम है मैं इसको, ठीक है, क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है, copy and E C two instance पे चलते हैं, सूडो डॉकर पुल एंड ये हमारा जो इमेज के नाम है Paul Philip node DynamoDB demo app. जब आप डॉकर कंटेनर को रन करोगे तो रन करते टाइम आपको इन्वायरमेंट वेरिएबल के थ्रू ये तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक हो गया ए डब्ल्यू एस रीजन कि भाई आपका DynamoDB किस रीजन में है, राइट, क्योंकि इवन दो लेट से आप अगर आप लोकल इन्वायरमेंट से अगर आप कनेक्ट करना चाहते हो सो आपको रीजन बताना पड़ेगा, राइट। एंड उसके बाद ए डब्ल्यू एस एक्सेस की और सीक्रेट की, ठीक है, तो ये हम लोग ने आई ए एम वाले सेक्शन में देख चुका है, ऑल तो मैं फ-, जल्दी से इसको भी कवर कर देता हूँ। ओके, आ, ये इंस्टेंसेस मतलब कंसोल पे आ गए हैं, ठीक है। सिंपल आप आई ए एम पे चले जाओ, ओके, आई एम डैशबोर्ड पे आ गए, ओके। इसके बाद आप सिंपली यूजर्स पे जाओ, ओके। अगर यूजर्स ऑलरेडी नहीं बना है तो बना लेना, जैसे कि एलेक्स एक बना हुआ है, मैं एलेक्स पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। सिक्योरिटी क्रेडेंशियल पे जाता हूँ तो there is one section of create access key, create access key पे जाओगे, ओके। आप simple command line C L I के लिए यूज़ कर सकते हो, ओके। तो I understand करो और नेक्स्ट कर लो। डायना, डायना डीबी में कर देता हूँ एंड क्रिएट एक्सेस की। सो आप देखोगे तो यहाँ पे आपको एक्सेस की और सीक्रेट की मिल जाएगी और इसी ये दोनों वैल्यू या तो ये कीज़ का आप यूज़ करने वाले हो अपने डॉकर कंटेनर को रन करने के लिए, ओके। अभी हम लोग चलते हैं अपने टर्मिनल पे। डॉकर हब में ये जो डिस्क्रिप्शन में ये आपको एक कमांड दी गई है, है ना, तो स्लाइड पे भी आपको ये कमांड मिल जाएगी, ठीक है, जिसमें आप रीजन, एक्सेस की और सीक्रेट की प्रोवाइड करते हो।
ठीक है, तो मैंने यहाँ पे कॉपी करी। अब मैं चलता हूँ इंस्टेंस पे, सूडो यूज़ कर लेना स्टार्टिंग में, ठीक है। पहले तो रीजन मैं चेंज कर लेता हूँ। सो रीजन क्या है मेरा, जैसे कि EU नॉर्थ 1, ओके। अब एक्सेस की आईडी चाहिए, ओके। सो मैं सिंपली अपने इस पे चाहता हूँ एंड एक्सेस की है, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, कॉपी एंड इसकी जगह मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। एंड इसके बाद हम लोग को देना है क्या, X A W S secret access key, okay. तो इसकी जगह हम लोग क्या करेंगे, ये जो सीक्रेट एक्सेस की है जो मैं आपको नहीं दिखाने वाला हूँ, <laughs> ओके, मैं इसको कॉपी करता हूँ डायरेक्ट बिना शो किए एंड यहाँ पे जाके हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ओके। एंड इसके बाद हम लोग इसको डन कर देते हैं, ठीक है, इट्स फाइन, कंटिन्यू, बिकॉज भाई हम लोग ने यूज़ कर लिया उसको, ठीक है। एंड इसके बाद हम लोग करेंगे इसको enter. So you can see कि भाई हमारा सक्सेसफुली यहाँ पे डॉकर पीएस करके देख सकते हैं। तो अभी हमारा जो कंटेनर है it is up and running. अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे तो यहाँ पे पोर्ट बाइंडिंग हम लोग ने यूज़ करी है 80 port and 3000। So node application 3000 पे लिसन है, 80 पोर्ट से हम लोग एक्सेस करेंगे। अब एक्सेस करने के लिए क्या करना है वो अभी हम लोग को पता है, बहुत हम लोग प्रैक्टिस कर चुके हैं। EC2 पे फिर से जाते हैं और इंस्टेंस पे, ओके, इस इंस्टेंस जो रनिंग इंस्टेंस है ये भी स्टॉकहोम में ही है, EU north 1, okay. सो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। सो इसमें हम करेंगे पब्लिक आईपी को कॉपी। सो ब्राउज़र पे एक नया टैब खोल लेता हूँ मैं और सिंपली ये जो हम लोग ने आईपी, जो पब्लिक आईपी उसको एक्सेस किया था, मैं उसको एंटर करता हूँ। सो यहाँ पे इस तरह से दिखेगा क्योंकि एचटीटीपी साइट है। कंटिन्यू टू साइट करता हूँ। सो हमारी वेबसाइट यहाँ पे हो गई है लॉन्च। सो आपको इस तरह से दिखेगा contact app node plus DynamoDB. Okay, show all contacts देखते हैं कि we can see something और नॉट। तो राजू श्याम हम लोग ने डायरेक्टली वहां से बनाए थे। ओके, हमें सिंपली यहाँ पे देखो, जैसे कि एक Baburao at the rate email dot com करता हूँ, ऐड यूजर नेम करता हूँ, very simple. Show all contacts में जाओगे तो बाबूराव यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बट हम लोग फिर से AWS कंसोल पे चलते हैं, DynamoDB पे चलते हैं, अपनी टेबल्स को एक्सेस करते हैं, ठीक है, टेबल्स एंड यहाँ पे show explore items. So, so यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि जो आइटम्स रिटर्न में देखोगे कि यहाँ पे एक यूनिक आईडी के साथ साथ ये बा-, Baburao at the rate email dot com यहाँ पे आ गया। सो यू कैन सी कि यहाँ पे लाइव ये जो डेटा है यहाँ पे ऐड कर रहा है। अब मैं सिंपली जैसे कि मान लो एलेक्स मैं पे ऐड, ऐड यूजर नेम करता हूँ और यहाँ पे मैं रिफ्रेश करता हूँ। सो यू विल सी कि यहाँ पे एक और एलेक्स यूजर ऐड हो गया। ओके, सो इस तरह से भाई आपने देखा कि एक प्रैक्टिकल एग्जांपल भी देख लिया। ओके, सो जो अभी हम लोग ने एग्जांपल देखा उसमें क्या किया था, EC2 में हम लोग ने डॉकर की मदद से नोड एप्लीकेशन यूज किया। समहाउ अगर आप directly node application E C two instance पे करते हो सो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, वहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे आई ए एम रोल्स का। और जैसे कि मैं सिंपली एक एग्जांपल दिखा देता हूँ, एक थोड़ा सा रिवीजन भी हो जाएगा। आई ए एम पे गए एंड यहाँ पे हम लोग रोल्स पे आते हैं। ओके, रोल्स में इफ़ यू कैन सी कि यहाँ पे काफ़ी सारे रोल्स बने हुए हैं, ऑल्दो आप क्रिएट रोल कर सकते हो। A W S service, okay, यहाँ पे कौन सी सर्विस आपको यूज़ करना है, मतलब किसके लिए करना है, ई सी टू के लिए, ठीक है, E C two, all right, next पे चलते हैं। एंड इसके बाद आपको ई सी टू को कौन क्या परमिशन देनी है। अब जैसे कि आपको ई सी टू से DynamoDB आपको, ठीक है, एक्सेस करना है, तो आप सिंपली यहाँ पे Dynamo आप सर्च करोगे, you will see a lot of existing template. जैसे कि देखोगे DynamoDB full access, so E C two के पास DynamoDB का एक्सेस होगा, ठीक है, तो ये ए डब्ल्यू एस रीजन में ही होगा। ओके, सो नेक्स्ट, नेक्स्ट आप कर सकते हो और ये रोल का नाम दे सकते हो एंड ये आपकी पॉलिसी क्रिएट हो जाएगी। एक बार जब ये पॉलिसी क्रिएट हो गई तो आप ई सी टू इंस्टेंस पे ये पॉलिसी अटैच कर सकते हो, ठीक है। E C two all दो एक्शन पे जाएंगे, सिक्योरिटी, एंड यहाँ पे देखोगे मॉडिफाई आई ए एम रोल कि आपको क्या एक्सेस देना है। तो आप यहाँ पे ठीक है, वो जो आपका एक बार रोल बन जाता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया ई सी टू से DynamoDB, तो मैं इसको अटैच कर सकता हूँ। So this is how it works. Okay, and also, uh, जो एग्जिस्टिंग में हम लोग ने क्या है, डॉकर यूज़ किया था, राइट, एंड उसमें हम लोग इन्वायरमेंट वेरिएबल्स यूज़ कर रहे हैं, बट आप डॉकर सीक्रेट्स जैसी सर्विस, ठीक है, फंक्शनैलिटी यूज़ कर सकते हो अगर आपको इस तरह से भी करना है। ऑल्दो मैंने ये इसलिए बताया क्योंकि आप लोकल इन्वायरमेंट से भी इसको कर सको। चलिए थोड़ी सी और बातें कर लेते हैं DynamoDB के बारे में। देखो इसका जो फ्लेक्सिबल डेटा मॉडल है और परफॉर्मेंस है, जो कि बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है, ठीक है, single digit millisecond performance ये प्रोवाइड करता है। इसके वजह से ये mobile, web, gaming, advertisement, you know, technology, IoT वगैरह, ठीक है, डोमेन्स में ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। ओके, इसके अलावा एक दो टॉपिक और कवर कर लेते हैं DynamoDB के रिलेटेड या तो उसके अराउंड। एक हो गया DAX, DynamoDB Accelerator। ये क्या है, in memory cache service provide करता है। जैसे कि इलास्टिक कैशे था हमारे आईडीएस में, DynamoDB में DAX होता है। ओके, ये फुली मैनेज्ड होता है इन मेमोरी कैशे। ओके, अब जैसे कि अभी हम लोगों ने क्या देखा था कि single digit millisecond performance दे रहा है। अगर आप DAX यूज करते हो तो आप देखोगे it offers the micro second latency. अब मिली सेकेंड से माइक्रो सेकेंड हो गया, टेन एक्स परफॉर्मेंस यहाँ पे आप बूस्ट कर सकते हो। ऑफकोर्स आई मीन लाइक जैसे फाइनेंशियल कुछ एप्लीकेशंस एंड ऑल, जहाँ पे भाई टाइम क्रिटिकल चीज़ें होती हैं, रिक्वेस्ट होती हैं, वहाँ पे आप DAX जैसी सर्विसेज भी मतलब ए डब्ल्यू एस आपको प्रोवाइड करता है। High availability and scalability, okay, can be deployed in multiple availability zone, and DAX is only used for and is integrated with DynamoDB, and इसके लिए ही ये स्पेशल बना हुआ है। ओके, ये काम कैसे करता है, ठीक है, आपको थोड़ा सा एक विजुअलाइज कराने के लिए, जैसे कि मान लो आप ई सी टू, uh, इंस्टेंस है, आपका एप्लीकेशन है। अब ई सी टू में क्या था, आपका फ्रंट एंड था, ओके, कोई यूजर आपकी वेबसाइट एक्सेस कर रहा है तो वो सबसे पहले रिक्वेस्ट कहाँ जाएगी, वो ई सी टू के पास जाएगी। ई सी टू बैकएंड में जाके, मतलब Dynamo डेटाबेस के पास जाके वो रिक्वेस्ट, ठीक है, एक्सेस करेगा। तो ये इसमें क्या हो रहा है, DAX यहाँ पे बीच में आ गया। ये पूरा जो भी मोस्ट कॉमनली एक्सेस डेटा है वो कैशे कर, कैश करके रखेगा। तो जैसे ही यहाँ पे कुछ रिक्वेस्ट आई वो कैश में ढूंढ के जल्दी से आपको वो प्रोवाइड कर देता है। तो इस, इस वजह से टेन एक्स परफॉर्मेंस देता है एंड ऑफकोर्स ये इन मेमोरी कैशे बेसिस पे काम करता है। ओके, इसके बाद बात करते हैं DynamoDB global table. Okay, so ये बहुत ही प्रैक्टिकल और ये यूजफुल केस है क्योंकि जो इंडस्ट्री में यूज हो रहा है DynamoDB इस वजह से होता है। ग्लोबल टेबल जैसे कि नाम ही है, सजेस्ट कर रहा है भाई आपको मल्टी रीजन, जैसे कि आपकी वेबसाइट है all, all over the globe, global users को आपको सर्व करना है, ग्लोबल टेबल आप उसको यूज़ कर सकते हो। अब जैसे कि देखो एक आपका एप्लीकेशन है जो आपका अमेरिका, यूरोप, एशिया हर जगह यूज़र्स हैं, सो आप उसके लिए ग्लोबल टेबल आप यूज़ कर सकते हो। ओके, ये दोनों ही topic DAX and global table ये कहाँ पे दिखते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। DynamoDB या डैशबोर्ड पे जाते हो, लेफ्ट साइड में आपको DAX यहाँ पे दिखाई दे देता है, आप यहाँ पे क्लस्टर क्रिएट करके उसको स्टैब्लिश कर सकते हो। ओके, एंड इसके अलावा बात करें ग्लोबल टेबल की, तो टेबल्स पे हम जाते हैं, इसको क्लिक करते हैं, या तो आप इसको, ठीक है, इस पर क्लिक करते हैं। सो आप देखोगे यहाँ पे काफ़ी सारी टैब्स हैं, इसमें आप देखोगे global tables, and global tables में ही आप देखोगे तो रेप्लिका ऑप्शंस आया है, जैसे कि क्रिएट रेप्लिका करते हो, so of course it will ask you कि आपको अभी जैसे कि स्टॉकहोम में है तो आपको कौन से दूसरे रीजन में इसका रेप्लिका क्रिएट करना है। तो this is how it work. Okay, section का एंड हमारा क्लीन अप टाइम होता है। मैं सिंपली जो भी चीज़ें इंस्टेंसेस या तो चीज़ें बनी हैं हम उसको डिलीट कर देंगे। आ, सबसे पहले तो मैं टेबल को डिलीट कर देता हूँ, delete, okay, and confirm, and यहाँ delete all cloud watch. And क्या आपको यहाँ पे बैकअप बनाना है, ठीक है, तो मुझे बैकअप की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा प्रैक्टिस था, तो ये डिलीटिंग हो रही है। इसके अलावा हम लोग चलते हैं ई सी टू इंस्टेंस पे, यहाँ पे डायरेक्टली इंस्टेंस पे हम लोग चले जाते हैं, अपने रनिंग इंस्टेंस को सिलेक्ट करते हैं एंड इसके बाद इसको कर देते हैं टर्मिनेट। सो यहाँ पे ई सी टू इंस्टेंस हमारा डिलीट हो रहा है। इसके बाद हम लोग आज चलते हैं आई ए एम पे, identity and access management, and जो यूज़र्स के लिए हम लोग ने जो सिक्योरिटी जो कीज़ बनाई है, ओके, जैसे कि यूज़र्स पे चलते हैं एंड, सॉरी uh, अभी तो एडमिन है एक्चुअली, एलेक्स, मतलब आप जिस भी यूज़र के लिए आपने एक्सेस की जनरेट करी है, ठीक है, अगर रूट के लिए करी है तो आप उसको भी कर सकते हो, सिक्योरिटी क्रेडेंशियल्स, एंड यहाँ से आप मॉनिटर भी कर सकते हो एक्सेस की। देखो एक्सेस की आप अपने प्रैक्टिस के लिए जनरेट कर रहे हो फॉर नाउ, तो आप इसको या तो मॉनिटर कर सकते हो, अगर आपका बिल्कुल यूज़ नहीं है तो आप बेटर है उसको डिलीट कर दो, क्योंकि देखो जनरेट करना ईजी है, जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी आप कर सकते हो। सो मैं I would suggest कि भाई देखो अभी एक्सेस की है डिलीट कर देते हैं, सिंपल एक्सेस की है। हाँ ये दो ऑप्शन हैं, डीएक्टिवेट कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल आपको इन फ्यूचर ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में एक्टिवेट कर लेना, ठीक है। सो, सो मैं सिंपली यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ फॉर नाउ. ओके, सो सबसे पहले तो हमको डीएक्टिवेट करना पड़ता है, ओके, सो एक्सेस डीएक्टिवेट हो गया एंड इसके बाद हम लोग की प्रोवाइड करते हैं यहाँ पे एंड इसके बाद हम लोग सिंपली डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से हम लोग ने I A M, E C two instance and table, मतलब जो भी हम लोग ने क्रिएट किया था वो डिलीट कर दिया। एंड इसके अलावा आप सिंपल ए डब्ल्यू एस के जो मेन डैशबोर्ड है, मेन मेन कंसोल है, इस पर आप जा सकते हो। कॉस्ट एंड यूसेज वाला जो कॉलम है, ठीक है, आप सिंपली यहाँ पे थोड़ा सा मॉनिटर कर सकते हो कि if it is going up और डाउन। और सिंपली अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कॉस्ट ज़्यादा किसी वजह से तो जा रहा है, तो आप सिंपली यहाँ पे देख सकते हो कि भाई कौन सा जा रहा है। ओके, सो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना, that's it. All I so this is all about this section. मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में एक और टॉपिक के साथ।